गुड मॉर्णी आविवन, वेल्कम बैक टो और ओर्लाइन क्लाशेश इन लास्ट क्लास्ट वी हैव डिस्क्रेश्ट अवाउट अवाउट देली सुतान्स इन नियर्भाई अव देली फ्रों मिगेशन ताउन तु दा इंटरलेट और दा कंट्री साइड कि पहले जो केवल एक इस परकार से सहर एक किलाबंदी केंट जिसको आज के समय बोलते हैं तास यह न को अरका दया उससे बाहर निकलके ब्रापड़ के उपर सासन करता है अब जैसे हम होने वहां से अपना सासन बाहर निकालने के लिए हिंटरलेंट और प्रोड़्समान साइड प्रियास की हैं फिर और यह भाकी साथ अलगके आपकर भी घब्जाश में जो बाक्ति अमारे उतक्ति जगे ने उनिके शासन किया वहां जस्टिस प्रोवाइड गराना थी इन सास्कों का काम था इन शुल्दान जो द्रहीन का काम था अब इतने बड़े सामराज्जे के लिए यानी पूरे बाल प्रसासन करना फिर आज पासे सब करेंडेंट जैसे आज का जो पाकिस्तान है या फिर बांगादेश है यहां तक सास नहीं था तो उसके लिए किस परकार उने एंडिशेशन एंड अपने पर सासन को और मजबूत किया और खासकर किसके सासन के तुरान जो खर्जी डायेश्टी और तुगलग डायेश्टी इसके दोरन ही इससे पर जैरका जब भी हमारे मुस्लिम सासिक बने इन्होंने एक च उसी परकार करें हमारे मंदिर बनवाये गए तो मुस्लिम थे इन्होंने भी अपनी पावर को दर्शाने के लिए फिर अपने आपको एक बगवान का इंकार्नेशन ऑफ गोड यह बगवान का अधेश्टी पर सासन करना है इस परकार अपना अधार दिखाने के लिए इन्ह उसे प्रात्ना करने के लिए जिस जगह के उपर पुरुजास्तर के उपर सर्चुपा के नमाज ला करते हैं मुस्लिम के लिए क्लिए वह मस्जिद उसमें एक ऐसा रहती खासकर मेर पुरुश हो मईला है नहीं होती उसमें जो पड़ा लिखाओ जिसको इसलाम समय तक्सा जान उसको इमाम डिक्लेम केता तक उसके बाद वहां प्रेयर करते और इमाम फ्राइडे को शुकरवार के दिन इसमें देखा तूरीड का कुदबा यानि सर्मन उप्देश भी देते उन लोगों को इस कम्मुनेटी के लोगों को इसमें एक चीज और की जठ भी नमाज दा की जाती है तो उसे में क्या है कि इन वीच डारेक्शन वी आरश पोस्ट वीप अब हैड किसकी सामें अगर बाद की बाद इनकी साइड पस्श्चिम डारेक्शन प्रेंदर हम और उस जगह को जिस जगह की तरफ वो अपना सर तक किने परतरों को चलाए केकिने इस प्रगार की बावना प्यादा करें और और एक की विशन पना 갔ा हूं था सक जर आetas सो करें इस यौके लोगborg का विश्वास बनाले हैं परसाशन के बाद इतना पराप परसाशन चलाना असान था उसके लिए उनके पास सबसे जरूनी चीज़ आथी कि जिस इलाके में वह गवर्नर जुट करने हैं या रेवेनियु क्लेक्शन के लिए कि लोगों को निफित करने हैं जो उनके पर वरुशाद हो अब इसमें आप देखो कि जादा तर जो लोग देन होने किन लोगों को रखा दे प्रेफर्ड अपने लड़कों से ज्यादा विश्वाशन होने जो उनके पास दास थे देवर परसेश्वां समयर हलाएं कि वो लोग सेवा के नहीं अपने पास सेवा के लिए बाहर से खरीटे के थे उसके लोगों को रखा गया और उनको दीरे परसेश्वाशन कैसे चला सकते हैं तो परसासन को मजबूत करने के लिए उनके पर विश्वाश रखा द्रास के और इमानदारी से काम तरे वफादार हो लोयर हो कहां जाके पढ़ती तो इनको प्रेफरेंस दी इन्हों ने अपने जो स्लेव के उनको प्रेफरेंस दी और उनको आगे बढ़ाया इसासने उनको गवर्णर बनाया गया लेकर इस गागी उपर अब उसके बाद है इसी व्यवस्था को आधी कंटीनू रखा जो ये व्यवस्था शुरू की ली थी सुल्तानों के द्वारा इन्हों ने और जो बनती बनाया गया थे यानि इसलिए उनके पास उनको बोलते हैं तो इसलिए वफादार बने रहा थे लेकिन परेशानिया का आई कि अब खल्ची और तुगलक के टाइमर मिन को बनाया रखा लेकिन उस टाइमरेक वर्ड इसके मालगा क्लाइंट क्लाइ किसी लिए क्लाइंट करते हैं अगर हमको सामान देशने वारा इग्राइक हमारे पास है लेकिन क्लाइंट किसी लिए बड़ इसके मालगा है वर्ड डिपेंड ओन अधर्स तो दूसरे पर डिपाइंट होता जो उसके साय के तौर पर पूरी तर उसकी व्क्ति को बनाते है क्लाइंट भी कुछ डिपेंड होता कि तो इन्होंने भी इसका दारी देखी तो सुल्तानों ने सुरुवात में शुरू की थी खल्जी और दुग्लिक दैस्टी के दोरान इसको प्रेशानिक आई कि अगर कोई स्लेव किसी किंग के पास है किसी राजा के पास है कि मालो मेर अगर किसके परती तो पहले वाले के परती आगे तो सासे काए उसके परती नहीं थे इसे कनफिक्ट होती जो नए राजा अपने साथ ने हमारे अव्यावस्ता कि नए गवर्नर रखते नए नोबल दरबार के जब जो दरबार ही रखते उनमें आप उसे विवाद होता कई कि वारे इनस्टेबलिटी ऑफ गवर्मेंट सरकार में अश्केता आती क्योंकि आप विवाद बढ़ता परिसालिया बढ़ती रहती है तो सासे करना असान नहीं रहता क्योंकि जो भी स्लेव थे देवल लोयल ऑफ दा अंपर्ड और किंग वो कैप्ट दैवाइज स्लेव द मुहमद दुगलग का है उन्होंने अपने यह ऐसे से लोगों को बड़े पतों तक पहुंचा दिया दो की वफादार थे इनको लगा कि इसासन में सायता करेंगे तो जैसे हमके पास कोई बार्बर नाई था कुख उसके बाद आपने उसके अंदर पढ़ा कि अगर को नाई अब इसका बेनिफिट क्या था कि कमांटर है उनका और सेना के जरीए उनका नियंतर बात की अगा इनको कि कलेक्शन के डिया जाएगा उन्होंने जो दमीन लोगों को दी माँगों एक वेक्टिक पार्टिक्लर एस लिए दिया खाए आपको यहां से बेने क्लेक्शन करनी ह अब उस वक्त इस अरिया को आवला गया। को जर्थ है। क्रिक्ता और जो नकीन के लिक्ता के रिकता Really तो इसमें पिर जो रहेंने जिम्यायर की दिना का नियानतन तो रहेगा estrogen का काम करेंगा उसी revenue collection में से वो अपनी salary भी निकालेगा और जो अपने पास है निकालेगा उनकी salary भी उसी revenue collection में से निकालेगा लेकिन इसके साथ चाहत अलावदिन खंजी और मुहमद दुग रखने काम हो और क्या assessment क्या उस जगर कि वहां से कितना text वसूला जा सकता है अपने accountant रखे कि कितना text वसूल रहे हैं कहीं साथ नहीं ज्यादा वसूल रहे हों और फिलिए यह आर्ट ट्रांस्फेरेबल यह जो इकता था है आज अगर किसी एक बच्छे को दे रखा है तो कल को किसी दूसरे वेक्ति को दिया जा सकता है क्यों ताकि वह वेक्ति पर्माने पर्माने के लिए तो दूसरी बार किसी दूसरी वेक्ति को देते अगले साल के लिए तो ट्रांस्फेरेबल होते हैं इसके लिए काउंटेंट रखे हुए थे मुख्य तोर पर तीम परकान के टेक्स लिए जाते पारा तो जमीन पर प्रॉडक्षिन का टेक्स लिए जाता ता इसको बोलते हैं राज और कितना होता फिस्टी परसेंट यानि अगर आपके पास सो के जिए अनाल जोगा तो पतास के लिए तो पुद्दा जाए टेक्स तो पर जार्ण मुख्य और कि उसके अनाल पर कंट के लिए और उसके बाद होशिस गहों के बिए अग इतने सारे टेक्स और यह विवस्ता मजबूल की गई इसके गौर्णिटिस पर का टैक्स फूलेंगे अब ये सारी वह वहुस्ता हैं उने के बाउदूद जब इन्होंने इतनी सारी वहुस्ता है कि तो दिरे दिरे अपना सासन भी बढ़ाया इन के सबसे बड़ी समस्या क्या है कि इतने वास्टन पारे गोपर सासन करना असान नहीं रहा है। अब इक बंगाल के अपर सासन करना आसान है। अब इनोंने अलावदिन घंजी और मुवम्मुद उग्री में बहुत भार प्रियाज के उन इरियाज के उपर नियंतर्ण भी करने का प्रियाज के उसमें गंवा का इलागा था जाती फूरस्ट डिजन वन जेतर था उसके अंदर सासर करना चीफ और लोकल चीफ नहीं आकर्मन उसमें दे रहा है इन 1219 1219 में इरान का नोर्थिष्ट का इससा है इसके ओपर कंजेजिस खान ने आकर्मन किया उसके बाद उसने देली की तरफ देली संतनत की तरफ हमारे यानि वेस्टन साइट से तो आपने वहां से देली की तरफ भी आगे बढ़े अब इन सार इसके बाद ही लागों पर होने शांसन के जरी रहुए इंडिपेंटन वापीस होने सुनुआ हो गे थे और तीसरा बाहर से मूंखे तौर वेस्ट साइड से माले पर ज़ा कर वहें तो इसमें नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे उससे निपढ़ने के लिए तुगलक और हमा क्लास थैंक्यों अटर नाष्ट